श्री राधे राधे। भक्तों, श्री रामचरितमानस के अयोध्या कांड के समापन में गोस्वामी श्री तुलसीदास जी महाराज लिखते हैं, भरत चरित करिने तुलसी जो सादर सुनहि, सीय राम पद प्रेम अवश्य होय भवरस विरति। महाराज जी कहते हैं कि भरत के चरित्र को जो नियम पूर्वक प्रतिदिन आदर के साथ श्रवण करता है तो उसको श्री सीताराम जी के चरणों की प्रीति प्राप्त हो जाती है और भव रस से विरति हो जाती है। अब आप ये समझिए कि भरत जी महाराज भगवान श्री राम के भक्तों में, प्रेमियों में बहुत उच्च कोटि के प्रेमी हैं, बहुत उच्च कोटि के महान भक्त, और उनके चरित्र को रोजाना श्रवण करने का फल यह है कि वो श्री श्री सीताराम जी के चरणों का भक्त हो जाता है सुनने वाला, और भाव रस से विरति हो जाती है, अर्थात संसार के जो रस हैं विषय आदि, उनसे उसकी विरति हो जाती है, मन हट जाता है, वैराग्य हो जाता है। तो भगवान श्री सीताराम जी के चरणों की भक्ति मिल जाती है उसको जो भरत जी के चरित्र को रोजाना सुनता है आदर के साथ। भरत चरित्र करने में तुलसी जो सादर सुना, आदर के साथ सुनता है, श्री राम पद प्रेम अवश्य होय भव रस विरति। अब ये तो बहुत बार आप लोग सुन चुके हैं, आपको पता है कि जो श्री सीताराम जी वही भगवान राधा कृष्ण है, राम ही कृष्ण है, कृष्ण ही राम है। भरत के चरित्र को आदर के साथ सुनने वाला श्री सीताराम जी के चरणों का भक्त हो जाता है, भवरस से विरत होती। इसका मतलब ये हुआ कि जो भगवान के उच्च कोटि के महान भक्तों का चरित्र नियम के साथ, आदर के साथ रोजाना सुनता है, वो भगवान के चरणों का भक्त हो जाता है और भवरस से विरति होती है। भरत जी के चरित्र का तात्पर्य यदि हम यहाँ सार्वजनिक रूप से निकालें तो यही निकलेगा कि भगवान के महान भक्त, भगवान के महान भक्तों का चरित्र सुनने पर भगवान के चरणों की प्रीति प्राप्त हो जाती है, भक्ति मिल जाती है, भवरस से विरति मिल जाती है। भरत जी एक आदर्श भक्त हैं। उनके माध्यम से हमको ये सिद्धांत प्राप्त हो जाता है कि भक्त चरित्र के श्रवण करने से, आदरपूर्वक नियम से रोजाना श्रवण करने से प्रभु की भक्ति प्राप्त हो जाती है। और हम लोग इसी प्रयास में लगे हुए हैं कि भक्तों का चरित्र हम रोजाना सुनें, जिससे भगवान के चरणों के सच्चे भक्त बन करके रहें। भगवान के चरणों की भक्ति मिल गई है जिनको, वह अपनी उसी स्थिति से कभी नीचे नहीं जाएंगे जो भक्त चरित्र रोजाना सुनेंगे। और भक्ति अभी नहीं प्राप्त हुई तो भक्ति प्राप्त हो जाएगी। कभी-कभी सत्संग की कमी से ऐसा लोग समझने लग जाते हैं कि राम अलग हैं, कृष्ण अलग हैं। अर्थात राम भक्त लोग कभी-कभी सत्संग न मिलने से कृष्ण को अलग समझ लेते हैं। वो कृष्ण भक्त वाले जो हैं वो राम को अलग समझ लेते हैं। लेकिन ठाकुर जी इतने कृपालु हैं कि वो अनुभव कराते हैं कि हम तो एक ही हैं। जैसे अब गीता जयंती अगहन की शुक्ल पक्ष की एकादशी को पड़ती है और उसी के छह दिन पहले पंचमी पड़ती है, अगहन के शुक्ल पक्ष की पंचमी। उसी पंचमी को अयोध्या जी में, जनकपुर में विवाह पंचमी कहा जाता है। विवाह पंचमी अर्थात राम विवाह की पंचमी। और महाराज बिहार, ये बिहारी जी के जो प्रेमी हैं, बांके बिहारी के प्रेमी श्री वृंदावन धाम में, ये लोग उसको विवाह पंचमी नहीं कहते, बिहार पंचमी कहते हैं, क्योंकि बिहारी जी के प्राकट्य का दिवस है। यहाँ कन्हैया ने बिहारी के रूप में प्राकट्य की लीला की और उसी तिथि को श्री सीताराम जी की विवाह की लीला हुई थी। भक्तों को कभी-कभी ठाकुर जी दिखलाते हैं कि यार दोनों तो एक ही हैं। और मैं आपको इसी संदर्भ में सुना रहा हूँ महान भक्ता संत माता संतोष जी की चरितावली में कि दिसंबर सन उन्नीस सौ चौरासी में बिहार पंचमी के दिन की बात है। अब मैं वृंदावन धाम में रह रहा हूँ, इसलिए आपको बिहार पंचमी पहले सुना रहा हूँ। ये तो मैंने बता दिया कि बिहार पंचमी जो वृंदावन धाम में वही विवाह पंचमी है श्री सीताराम जी की उपासना में। तो बिहार पंचमी के दिन की बात है, स्वप्न में माता संतोष जी ने राम विवाह की बहुत सुंदर झांकी देखी। कैसे ठाकुर जी देखो ये ज्ञान करा रहे हैं कि हम राम की लीला करते हैं, हम कृष्ण की लीला करते हैं। थी बिहार पंचमी अर्थात बांके बिहारी के प्राकट्य का दिन। और स्वप्न में क्या दर्शन किया? श्री सीताराम के विवाह की बहुत सुंदर सुंदर झांकी देखा। राम जी सुनहरी काम वाले मैरून ऊन के वस्त्र पहने हुए विविध आभूषणों से सुशोभित उनकी श्रृंगार छवि अति मन लुभावनी थी। उन वस्त्रों की झिलमिल ऐसी थी कि संतोष माता की दृष्टि ऐसी अटकी कि जागने पर भी उसी स्मृति में खोई रही। कितनी ही देर वो छवि छटा उन्हें पुलकित करती रही। जब वे उषा बहन जी के यहाँ ठाकुर जी को प्रणाम करने आई तो पूछ ही लिया, उषा जी, ठाकुर जी के लिए नए वस्त्र बना रही हो क्या? मैंने राम जी को लाल ऊनी वस्त्रों में देखा है। उषा जी ने झट अलमारी से निकाला, मैरून ऊन के वस्त्र दिखाए और वस्त्र अभी बनाने शुरू ही किए थे। बिल्कुल वैसे ही वस्त्र थे जैसा कि संतोष माता ने स्वप्न में देखा था। उनको देख करके बहुत ही खुश हुए कि अभी स्वप्न में देखा, अभी प्रत्यक्ष सामने वही वस्त्र हैं। ठाकुर जी आधे अधूरे बने वस्त्र पहने ही छवि अपने दिखा देते हैं, कभी पूरे पहने। भक्तों के साथ तो लीला उनकी ना। पहले ही दिखा दिया, आधे अधूरे वस्त्र तो अभी बन नहीं पाए थे पूरे, वो दिखा दिया पहले ही संतोष माता को। और जब बताया है उषा जी को तो वो प्रेम विभोर होकर गदगद हो गई कि अरे ये कपड़े भगवान को इतने प्रिय हैं, ये तो अपने को पहने हुए दिखा दिया उन्होंने तो। और उन्हें वस्त्र जल्दी ही पूरी करने की चटपटी लग गई। उन्होंने वो वस्त्र मकर संक्रांति के पर्व पर धारण करा दिए। उस दिन जब Santosh Bahin Ji आई तो देखा इन वस्त्रों में ठाकुर जी की सौंदर्य माधुरी स्वप्न में देखी, उस झांकी से होड़ सी ले रही थी। ऐसा लग रहा था कि वो जो है उससे भी ज्यादा ये चमक रहे हैं।
और हर्ष मग्न संतोष माता एक टक ठाकुर जी को निहार रही थी। और इधर उषा जी और उनकी सखियां मुग्ध से उन्हें देख रही थी, संतोष माता को। इन सभी बहनों पर संतोष माता का अतिशय प्रेम था और इन्हें उन्होंने विविध प्रकार से सिंचित भी किया था अपने प्रेम से, भक्ति से, भाव से। संतों के दर्शन तो बहुत ही उमंग से करवाती थी। भक्तों, उन्हीं दिनों की बात है, दक्षिण भारत के एक सुप्रसिद्ध रसिक संत थे कृष्ण प्रेमी जी। वो पहले कल्याण में छपे हुए वेणुगीत पर लेख उनके आते थे। फिर उनके वृंदावन आगमन का पता चला और इनकी संत निष्ठा, उनकी बाट जो होती रहती थी, संतोष माता की जो संत निष्ठा थी, इसके कारण से वो बाट जो हो रही थी कि कृष्ण प्रेमी जी दक्षिण भारत वाले संत कब आएंगे। इतनी कम वयस में इतनी उपलब्धियां कृष्ण प्रेमी जी ने प्राप्त की थी कि दक्षिण प्रांत के वैष्णव समाज के अग्रणी गणों में थे वो, और राधाष्टमी के आसपास वे वृंदावन आते और महाराज संतोष माता उनको प्रणाम करने जाती, जबकि संतोष माता बहुत उम्र की थी और ये बहुत कम उम्र के थे। चार संप्रदाय आश्रम के पीछे कुछ दूरी पर छोटे से दो कमरों में श्रद्धालुओं से घिरे श्री कृष्ण प्रेमी जी भी इन महिमामयी को उतना ही सम्मान देते थे। भक्तों, एक दिन ये माताओं ने जो अब अब हैं उनकी अनुगामिनी माताएं, मुझे कृपा पूर्वक ले गई थी उन दोनों कमरों में जहाँ की बात मैं आपको बता रहा हूँ। चार संप्रदाय आश्रम के पीछे दो कमरे हैं इन माताओं के, जहाँ ये भक्ति में एकदम डूबी रहती है। ऐसी जगह एक जल्दी कोई पहुंच नहीं सकता है। और ये तो महान गोपी भाव संपन्ना है। तो यहीं पर जो दो कमरे मैंने बताया, वहीं पर ये कृष्ण प्रेमी जी को भी बुलाई थी, महान संत थे कृष्ण प्रेमी जी। जब इस वर्तमान मंदिर की स्थापना हुई तो भूमि पूजन के समय उदार मना संतोष जी सभी बहनों को तांगे में बिठाकर कृष्ण प्रेमी जी के दर्शनार्थ लेकर के आई थी। उन दिनों तक ये इलाका बहुत ही सुनसान सा था।
पूरा दिन सभी बहनें इस आश्रम के उत्सव में सम्मिलित हुई और दक्षिण के नियमानुसार किए गए पूजन अर्चन स्तुति से बहुत आनंद विभोर हुई। Santosh Bahin Ji का उत्साह और उमंग तो देखते ही बनता था। सत्संग कथा में जाने को तो वे सदैव ही उमंगित रहती। एक बार ये सरला जी को साथ लेकर के कहीं कथा में गई हुई थी और पीछे से खन्ना जी के घर की तरफ से सीढ़ियां चढ़कर एक चोर इनके घर में घुस गया। ये जब आई तो देखा कि ताले टूटे हुए थे, दरवाजे खुले थे, रेजगारी भी गायब थी। समझ गई कि कोई चोर घर में घुसा है। संध्या का समय था, इधर उधर बहुत देखा और जब तखत के नीचे टार्च जलाकर देखा तो वहां एक बच्चा छुपा था। उन्होंने हाथ की चाबियां उस पर दे मारी और निर्भीक स्वर में कहा, बाहर निकल। वो डर गया, शोर मच गई, सब आस पड़ोस वाले इकट्ठे हो गए। श्री विशुद्धानंद महाराज जी भी पहुंच गए। कई लोग तड़ातड़ उसे पीटने लगे। उनको इस तरह एक बच्चे को मारते देख करके संतोष माता की ममता उमड़ पड़ी। बार बार चिल्लाने लगे, मारो मत, मारो मत, इसे मारो मत, बच्चा है, बच्चा, इसको मत मारो आप लोग। ये कह करके जा करके उसे छुड़ा दिया। लड़के को ये पहचान गई थी, उसके पिता को भी जानती थी। जरूरतमंद समझ करके वो रोजगारी जो वो चुराया था वो सब दे दिया उसको। ऐसा स्वभाव था माता का। वो सोचने लगी, यदि इसको ऐसी जरूरत नहीं होती तो चोर चोरी करने क्यों आता, ये तो बालक है। इसलिए उन्होंने पीटने भी नहीं दिया उसको, वो सब दे दिया उसको पैसा जो भी चुराया था उसने। ऐसा अद्भुत स्वभाव था माता का। वो दूसरों की परिस्थितियों को, दूसरों के दुखों को अच्छी तरह समझती थी, अपने को परेशान नहीं करती थी, दूसरों की परेशानियों को दूर कर देती थी। भक्तों, ये माताएं बहुत सरल, बहुत निश्चल, बहुत प्रेमी हृदय की हैं, भक्त हैं। अब जो विराजमान है वो माताओं का दर्शन मैंने प्राप्त किया है। भक्ति से भरी हुई हैं ये।
और ये चोर वाली घटना हुई, उस घटना से सभी चिंतित हो गए। और सरला जी प्रज्ञा चक्षु थी, अर्थात नेत्रहीन थी। तो अंधेरे में अब संतोष माता को भी कम दिखता था, ठीक से नहीं दिखाई देता था। दोनों ही आंखों में मोतियाबिंद उतर आया था। तो श्री बालकृष्ण दास जी महाराज और मनोहर बाबा, मनोहर दास जी महाराज, इनसे आंख का ऑपरेशन करा लेने का आग्रह करने लगे। अब तक इनकार करती बहन जी स्थिति की गंभीरता को समझने लगी और ऑपरेशन के लिए अब सहमत दे दी। वो समझ गई कि सखी जो है सरला, वो तो नेत्रहीन है और उसको भी संभालना ही पड़ता है। अब उन्होंने सोचा कि मैं भी नहीं देख पाऊंगी तो संभालूंगी कैसे, इसलिए उस सखी को संभालने के लिए मुझे आंख अपनी ठीक करानी पड़ेगी। तो पूज्य मनोहर बाबा मथुरा सुप्रसिद्ध नेत्र विशेषज्ञ डॉक्टर कुलश्रेष्ठ को घर पर ही ले आए। उन्होंने बहन जी को देखते ही शीघ्र ऑपरेशन करा लेने का परामर्श दिया। पहले तो ये टाल मटोल करती रही। वस्तुतः अस्पताल में रहने को इनका मन कदापि स्वीकृत नहीं देता था और उस पर श्री सरला जी की असुविधा को सोचा इन्होंने, तब ये परेशान थी, क्योंकि सरला जी को तो पूरी जिम्मेदारी संभालती थी। तो श्री मनोहर बाबा ने ऑपरेशन घर पर ही करने की पूरी व्यवस्था करवा दी और उषा जी ने राज दुलारी बहन को देखभाल की पूरी जिम्मेदारी सौंप दी। बाबा के साथ डॉक्टर कुलश्रेष्ठ जब घर पर आए तो संतोष माता बोली, इस कमरे में तो ठाकुर जी विराजमान हैं, यहाँ ऑपरेशन करना ठीक नहीं है। बाहर बरामदे में चादर टांग कर कक्ष सा बना लेते हैं। डॉक्टर कुलश्रेष्ठ बोले, मैया मैं भी ब्रजवासी हूँ, ठाकुर जी की गरिमा और सेवा से भली भांति परिचित हूँ। मेरा ये ऑपरेशन करना ठाकुर पूजन ही है। वैसे भी हम डॉक्टर लोग प्रभु को प्रणाम करके ही ऑपरेशन शुरू करते हैं, सो ऑपरेशन तो इसी कक्ष में ठाकुर जी के समक्ष ही करना ठीक रहेगा। वस्तुतः सूत्रधार तो श्याम सुंदर ही थे।
अब पूज्य बहन जी को मानना पड़ा, पर संत पदरज में अतुलनीय निष्ठा रखने वाली बहन जी बिना किसी संत को प्रणाम किए कैसे ऑपरेशन करवा लेती हैं। इनके कहने पर राज दुलारी बहन शील जी को बुलाने चल दी। शील जी अभी ठाकुर सेवा में ही थी और इन्हीं को शीला जी, नाम तो शीला जी था, शील जी कही जाती थी, पर इनके ऑपरेशन की सुनकर झटपट चली आई। सभी की संतोष बहन जी के प्रति अगाध श्रद्धा थी। इस तरह पूज्य संतोष बहन जी की आंख का ऑपरेशन हो गया और थोड़े दिन बाद दूसरी आंख का ऑपरेशन भी सफलतापूर्वक घर में ही हो गया। इस बार चंडीगढ़ से निर्मला भाभी को बुलाया, जिन्हें कुछ दिन संतोष बहन जी की सेवा का सुदुर्लभ अवसर मिला। अस्पताल में न जाने की उनकी जिद को ठाकुर जी ने निभा दिया और सहज ही उनके उपचार की सारी व्यवस्था घर पर करवा दी। मानो अपने सभी प्रेमी बांधवों को सदैव उन पर आश्रित हो निर्भय रहने का आश्वासन दे दिया। भक्तों का भक्तों का ध्यान कन्हैया इतना करते हैं कि उनके मन की भी बात पूरी करते रहते हैं। वस्तुतः अध्ययन संतोष माँ के दिनचर्या का मुख्य अंग था, तो ठाकुर जी ने उनके नेत्रों की सुरक्षा हेतु सब व्यवस्था बड़े कौतुकमय ढंग से कराई। अब संतोष बहन जी फिर उन्हीं ग्रंथों में मग्न हो गई। अब तो उनके दिखलाई पड़ने लगा, फिर अध्ययन करने लगी और उन्होंने नेत्रों के ठीक होने का हर पल पूरा पूरा लाभ उठाया। दिन रात पुस्तकें ही उनकी संगिनी थी। कल्याण के कथा के अंक, सतकथा अंक, संत अंक, संत वाणी अंक, वो भक्त अंक इन्हें बहुत ही प्रिय थे। भक्तों के चरित्र और श्री सुदर्शन सिंह चक्र जी की कहानियां जो कल्याण में आती थी उनको बहुत ही प्रेम से पढ़ती थी। यहाँ तक कि कल्याण के अंकों से वो निकाल करके कागज उनकी अलग किताब सी बनवा ली थी। और उन्हीं दिनों इनके ऑपरेशन का सुन करके पूज्य आनंद दास बाबा इन्हें देखने आए, क्योंकि ये संत लोग इनको बहुत मानते थे भक्तों, इसलिए देखने आए।
और दैन्य की मूर्ति श्री Santosh Bahin Ji इन्हें देखते ही झट तखत से उतर कर नीचे जमीन पर बैठ गई। बाबा को तखत पर बैठाया, उनकी चरण धूल लेने लगी बाबा का, बाबा के चरणों की रज उठा के माथे से लगाने लगी। इनके स्वभाव से परिचित बाबा हंस दिए और कुछ ही पल में सब कुछ भूल करके वहां बैठे सभी लोग ठाकुर चर्चा में डूब गए। इन्हें तो वैसे ही अपनी बीमारी का ख्याल आता ही नहीं था। दिन रात लीला चिंतन में ही बीतता था। ठाकुर भी इनके अंग संग ही डोलते थे। एक दिन साधु भक्त विजय इन्हें देखने और प्रणाम करने आए और संतोष माता उस समय सरोज बहन की सहायता से ठाकुर जी के भोग की व्यवस्था कर रही थी। बर्फी का चूरा करा करके आटे में भर के परांठे बनवाती। संतोष माता ने विजय भाई को प्रसाद वहीं पाने का आग्रह किया। घी से सराबोर पराठों को विजय भाई जो भक्त राज थे खाने से इनकार कर दिया कि हम इतने घी वाले पराठे नहीं खाएंगे। तो महाराज लाड़ प्यार में दुलार में संतोष माता डांट सी कह, डांटती सी बोली, अरे नखरेलू कहीं का। विजय भाई तो नखरे दिखा रहे थे, पर ठाकुर जी मानो बेसब्री से उन पराठों की प्रतीक्षा कर रहे थे। और संतोष बहन जी को आभास हुआ कि मानो ठाकुर कह रहे हैं कि हम खाएंगे, हम खाएंगे, हमें खिलाओ। ये भाव विभोर हो उठी, क्योंकि उनको ठाकुर जी का शब्द सुनाई पड़ रहा था। भोग लगा करके इन्होंने उस प्रसादी पराठे का कण लेकर के शेष टुकड़ा उषा जी को भिजवा दिया। अंतर्यामिनी उषा जी ने भी उसमें से कण लेकर के सब बहनों को बांट दिया, क्योंकि उषा जी को भी पता चल गया कि कन्हैया ने बड़े प्यार से खाया। ठाकुर स्फुरना और अनुभूतियों से इन संतों का तो पूरा जीवन ही ओतप्रोत था। महाराज ऐसी भक्ति थी इनकी। सन उन्नीस सौ नवासी में ललिता माता जी ने घर का वो हिस्सा जिसमें उषा बहन जी रहती थी, अमीचंद को बेच दिया। अमीचंद जी का दिल्ली में व्यवसाय था। दिन रात अपने आराध्य राधा माधव की सेवा में रत थे।
और वे व्यवसाय की ओर ध्यान नहीं देते थे। फलस्वरूप सांसारिक सुखों का अभाव और बंधु वर्ग की उपेक्षा होनी स्वाभाविक थी। उन दिनों अमीचंद जी बरसाने में श्री जी के आश्रम में साधनामय जीवन बिता रहे थे। इधर दिल्ली में व्यवसाय रक्षार्थ ठाकुर जी ने कुछ अलौकिक कृपादान किया। भाव विह्वल अमीचंद जी घर गृहस्थी में अब नहीं रह सके और सब कुछ छोड़ करके स्थायी रूप से ब्रजवास के लिए आ गए। वृंदावन में वो स्थान की तलाश में ही थे कि सौभाग्य से सिंधी कॉलोनी में ललिता माता जी के घर को खरीदने से संतोष माता के दर्शनों का सुअवसर मिल गया। अमी चंद्र जी की संतोष माता के प्रति बहुत श्रद्धा थी। ये चाहते थे कि संतोष माता वो सरला जी इसी घर में रहे, इस बहाने इनकी सेवा होती रहेगी। पर इनका अपने राधा माधव के लिए सुंदर मंदिर बनाने की चाह थी और संतोष माता के लिए भी आवश्यक सुविधाएं जुटा करके उनकी सेवा करने की भावना थी। इसके लिए वो मकान को तुड़वा करके फिर से बनवाना चाहते थे। इसीलिए Santosh Bahin Ji सरला को लेकर कुछ अवधि के लिए बड़ी कुंज कामदा बहन के कमरे में आ गई थी। भक्तों, ठाकुर जी अपने प्रेमियों के भाव की रक्षा करते हैं, इसलिए भगवान इस लीला करते हैं। तो मंदिर बनेगा इसलिए थोड़े दिन के लिए वो बड़ी कुंज में गई थी कामदा बहन के पास, जो यमुना पुलिन के निकट में है। अब वहाँ की लीला मैं आपको कल सुनाऊंगा। आज माता को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।